सचिन पायलट, मगर ठीक है,
मैं कह रही हूँ ये चीज उनको ब्रीफ करनी, जब वो जा रहे हैं राहुल गांधी से मिलने के लिए, तो ये चीज ब्रीफ करनी, ये रायता ना फैले
चलिए ठीक है,
भाई ये कैसे आप जानती हैं कि उन्होंने ब्रीफ नहीं किया?
राजस्थान में, ये जिम्मेदारी।
चलिए।
उन्होंने सब ब्रीफ किया है।
नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज जो तीन मुद्दे आपके सामने हैं, उत्तराखंड में Ankita Bhandari की हत्या और इसमें आरोपी Bharatiya Janata Party के नेता का बेटा। Bharatiya Janata Party का जो चाल चरित्र चेहरा है महिला सम्मान को लेकर, वो एक्सपोज हो रहा है। मुद्दा नंबर दो, कांग्रेस में राष्ट्रपति चुनाव, मगर उसने पूरी तरह से कांग्रेस को अंदरूनी तौर पर एक्सपोज कर दिया है, उसकी हम चर्चा करेंगे। और तीसरा मुद्दा, राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन हुआ है और प्रधानमंत्री Narendra Modi ने राष्ट्रीय तौर पर जो एक महत्वपूर्ण मौका था उसे चुनावी प्रचार में लगा दिया है। वाकई शर्मनाक और हास्यास्पद। मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे अंकिता के साथ। जी हां, उत्तराखंड में एक रिजॉर्ट में बारहवीं पास एक लड़की जिसे 88% मिले थे बारहवीं में, उसकी हत्या कर दी जाती है। खबरें यह भी आ रही हैं कि उसे वैश्यावृत्ति की तरफ उसे ढकेला जा रहा था। शर्मनाक बयान आते हैं आरएसएस के नेताओं की तरफ से और हमारे प्रधानमंत्री अब तक खामोश हैं। स्मृति ईरानी जो कि बाल विकास कल्याण मंत्री हैं, एक शब्द उनके मुंह से नहीं निकला है। क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा के साथ।
देखिए अभी सारे इसमें भाजपा का जो फर्जी हिंदू प्रेम है वह एक्सपोज होता है, उसका पर्दाफाश होता है, क्योंकि यहाँ पर इससे पहले हमने देखा था कि वो बलात्कारियों के पक्ष में खड़े होते हैं, उनके लोग समर्थन में खड़े होते हैं, लेकिन यहाँ एक मंत्री स्मृति ईरानी से लेके बाकी तमाम लोग एक शब्द नहीं बोलते हैं और पूरी की पूरी कोशिश की जाती है कि इस मामले में भी लीपापोती की जा सके। भाजपा, भाजपा का बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का पूरा का पूरा नारा स्टैंड एक्सपोज्ड।
क्या इस खबर का पंच बताएंगे उर्मिलेश।
अभिसार, मुझे लगता है कि Bharatiya Janata Party <clears throat> जहां जहां शासन में है, अगर आप देखिए सभी स्टेट्स में, तो महिलाओं की सुरक्षा, आम लोगों की सुरक्षा के फ्रंट पर बिल्कुल टोटल फेल्योर है। और ये तो देवभूमि कहते हैं, वो अपने को कहते हैं भारतीय संस्कृति के उपासक हैं, लेकिन क्या हाल है इस महिला अंक, अंकिता नाम की इस लड़की के पूरे प्रकरण में, ये बताता है BJP का असल चरित्र। अरे आपका क्या पंच है अभिसार?
इस खबर पर उर्मिलेश जी, मेरा पंच ये है कि क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi को निमंत्रण देना होगा इस मुद्दे पर अपनी राय रखने के लिए? उनके पास कितने मंच हैं? आप नेशनल गेम्स का इस्तेमाल करते हैं अपनी राजनीति करने के लिए, आप सूरत में रोड शो करते हैं, मगर क्या अंकिता के लिए आवाज बुलंद आप नहीं कर सकते? एक शब्द नहीं बोल सकते? खामोश क्यों है मोदी जी आप इस पर, जो अपने आप में कई सवाल खड़े कर रहा है? चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। भाषा आपसे मैं शुरुआत करना चाहता हूं। मैंने एक आरएसएस के नेता का एक बयान देखा था और उसमें वो बयान में यह कह रहा था कि शर्म आनी चाहिए अंकिता के पिता को जिसने अपनी लड़की को नौकरी करने भेजा।
जी।
इनकी सोच देखिए कितनी, जिसे कहते हैं ना, पैतृक से भी घटिया सोच है कि एक लड़की नौकरी करने जा रही है, उसे तुम्हें सुरक्षा जमीन पर देनी है और तुम दोष मढ़ रहे हो उसके बाप पर कि वो उन्हें नौकरी करने के लिए भेज रहा है, उस नौकरी की कमाई खा रहा है।
क्योंकि अब देखिए इससे ये भी पता चलता है, हालांकि ये हर बार ये लोग बात करते रहे हैं इसी तरह से, जब भी कोई बलात्कार, यौन हिंसा, मर्डर का मामला आता है तो ये हमेशा पुराना निर्भया के समय से हमने देखा है, इनका स्टैंड यही रहा है कि लड़की क्या करने गई थी, लड़की वहां क्यों थी, लड़की यहाँ क्यों थी, कपड़े क्या पहने थे, ये सब करते रहे। लेकिन यहाँ जितनी नंगई, जितनी बेशर्मी के साथ इन लोगों ने सीधे हमला बोला, अंकिता के पिता पे दबाव बनाया, वो टीवी के सामने रो रहे हैं, बोल रहे हैं कि रिजॉर्ट तोड़ दिया गया, सारे एविडेंस खत्म कर दिए गए।
हम्म।
इससे ये पता चलता है दो चीजें कि मनुवादी संस्कृति जो भाजपा लाना चाहती है, आरएसएस लाना चाहती है, उसके हिसाब से लड़कियों की, महिलाओं की, हम जैसे तमाम लोगों की कोई जगह, सम्मानित जगह इस समाज में नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
पहली चीज तो ये, और दूसरी चीज कि जब मामला खुद भाजपा का होता है, भाजपा नेता का लड़का शामिल होता है, तब अपराध करने वाला हिंदू है, पीड़िता हिंदू है, लेकिन जो हिंदूवादी ब्रिगेड है वो चुपचाप बैठ जाती है, शर्मनाक ढंग से दोषी उन्हीं को बनाने लगती है कि तुमने क्यों किया।
बिल्कुल, मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, एक और अंकिता थी, वो अंकिता थी झारखंड की। आपको याद होगा उस अंकिता की मौत में आरोपी था एक मुसलमान शाहरुख, और आपको याद होगा कि इसी मंच पर हमने उससे सवाल भी किया था, उस पर चर्चा भी की थी। शर्मनाक लम्हा था वो। उस अंकिता के लिए Bharatiya Janata Party नेता बाकायदा उसके घर पहुंचते हैं, चंदा उगाही भी करते, तमाम चीजें करते हैं। यहां पर लड़की का लड़की भी अंकिता है, लड़की भी हिंदू है, मगर अब तुम उसे भूल गए हो, अब भाजपाई भूल गए हैं, उल्टा अनर्गल बयान दिए जा रहे हैं। उर्मिलेश जी
देखिए, स्मृति ईरानी जो इस विभाग की मंत्री हैं, अगर कायदे से देखा जाए तो उनको जरूर बोलना चाहिए था।
नहीं, बट राहुल गांधी का मुद्दा नहीं था, क्यों बोलेंगे वो?
मैं मैं बता रहा हूँ, निशिकांत दुबे जिन सज्जन की, जो झारखंड के मामले को बता रहे, ये सज्जन वहां गए, पता नहीं क्या क्या किए, इनमें से किसी ने नहीं अब तक बोला है अंकिता के मामले में उत्तराखंड की।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ कोई मुस्लिम एंगल नहीं है, झारखंड में मुस्लिम एंगल था, विपक्ष शासित राज्य था, आप उत्तराखंड देवभूमि में आपकी पार्टी राज कर रही है, आप बताते हैं देवभूमि है और उसको आप दैत्य भूमि बना रहे हैं इतने वर्षों से।
हम्म।
जब भी आपकी सत्ता आती है कोई ना कोई चीज ऐसी होती जरूर है जिसको आप दबाने में लग जाते हैं। अभी पिछले दिनों अल्मोड़ा जिले के एक गांव है विशी विक्सी सैन, इस विक्सी सैन गांव में एक लड़की ने एक अपनी पसंद के लड़के से शादी कर ली।
हम्म।
अभी कुछ ही दिन पहले की बात है, अंकिता हत्याकांड से कुछ ही दिन पहले की बात है ये।
हम्म।
पूरे अल्मोड़ा में, पूरे कुमाऊं अंचल इलाके में भारी बावेला मचा, बंद तक किया गया इस प्रखंड, इस कस्बे में।
हम्म। हम्म।
लेकिन Bharatiya Janata Party के लोगों ने निर्ममता पूर्वक पुलिस भेज करके जो प्रदर्शन कर रहे थे लोग, जिसमें सभी जाति सभी बिरादरी के लोग थे, उनका दमन किया।
बिल्कुल। हम्म।
मैं अंकिता के मामले में एक जरूर प्रश्न उठाना चाहता हूं। आपने उस आरएसएस के प्रचारक की बात की जिसने अब जिसका जिसका वायरल हुआ है बयान, लेकिन आप ये देखिए कि इस पूरे मामले में मेरी जो जानकारी है कि पार्टी के नेतृत्व ने और केंद्र सरकार ने कुछ दिन पहले, दो दिन पहले सारे लोगों को बुला करके दिल्ली में रखा तीन दिन तक, लेकिन क्या हुआ?
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ भी नहीं, कोई फैसला नहीं हुआ। आखिर वो होटल क्यों बुलडोज किया गया?
बिल्कुल, वो तमाम सवालात, वो वो बहुत
क्या, कौन वो वजह था,
जी जी,
सवालात हैं।
किसको बचाने के लिए?
देखिए, हमें ये भी, ये एक किस्म की, ये किस्म की बेहूदगी है कि होटल को बुलडोज किया जाता है। खबरें ये भी आती हैं कि अंकिता जा रह रही थी, होटल के उस हिस्से को भी बुलडोज किया गया था।
सबसे पहले वहीं।
और सबसे शर्मनाक बात है कि राज्य के जो आईपीएस ऑफिसर अशोक कुमार मेहता, वो बाप के साथ एक इंटरव्यू जो है वो डाल देते हैं।
हम्म
मतलब ये मजाक चल रहा है कि आप पुलिस ऑफिसर हैं, आपके कॉन्डक्ट रूल्स हैं, आप जो पीड़िता हैं उनके पिता के साथ एक इंटरव्यू जिसमें आपको राज्य सरकार की छवि को संवारना है, भाषा, वो इंटरव्यू डाल देते हैं वो।
हम्म हम्म। मतलब वहां भी डैमेज कंट्रोल नहीं, वहां भी डैमेज कंट्रोल करने के लिए वो जो पिता है जो रो रहा है उससे पहले और कह रहा है कि मुझे भरोसा नहीं है कि जो पोस्टमार्टम हुआ, आप देखिए जिस तरह से लाश जलाई गई, जिस तरह से परिवार पे दबाव बनाया गया, उसका भाई बोल रहा है, पिता बोल रहा है कि भाई ये पूरा मामला रफा दफा हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और सबसे अहम बात अभिसार की तमाम लोग, कई लड़कियां सामने आई हैं जो पहले वहां काम कर चुकी थीं, अपने जान को जोखिम में डालकर वह कैमरे पे बोल रही हैं कि यह अय्याशी का अड्डा था और किस तरह से अंकिता जैसी तमाम लोगों को ये सारी सीरीज, ये सारी सीरीज खत्म कर दी गई।
हम्म। और, और भाषा, वो सवाल भी है, वो सवाल भी है, वो सवाल भी है कि आखिर वो रहस्यमय शख्स कौन है जिसके लिए अंकिता को जिस्म फरोशी में ढकेला जा रहा था। वो भी एक बहुत बड़ा सवाल है। बड़ा प्रश्न ये कि क्या सीसीटीवी को बर्बाद इसी वजह से किया गया? क्या बुलडोजर का इस्तेमाल इसी तरह से किया गया क्या ताकि उन तमाम प्रमाणों पर अंकुश लगाया जा सके?
भाई भाई क्राइम सीन आपने खत्म कर दिया, जिसको तमाम लेके परिवार कह रहे थे कि जहां जांच होनी चाहिए थी, परिवार तक को जाने नहीं दिया गया उसका सामान लाने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो आप ये देखिए कि पूरा क्राइम सीन, तो जब भाजपा सरकार में है और भाजपा का जो नेता है उसके खिलाफ जो अभियान चलना चाहिए था, सारा क्राइम सीन आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए था, कुछ नहीं होता। मेरा मानना साफ है, इस मामले पे व्हाइट वॉश कर, करने पे उतारू नहीं कर चुकी है और हम आज तकरीबन नब्बे फीसदी ये कह सकते हैं असलियत सामने नहीं आएगी, उसे दफन कर दिया गया, पिता ने और भाई ने इस ओर इशारा कर दिया है अभी सर।
हाँ, क्योंकि पिता, बिल्कुल यही नहीं, पिता ने यह भी कहा था कि मेरा बेटा सीधा साधा लड़का है। और ये लड़का कौन है? ये मुन्ना भाई एमबीबीएस से कम नहीं है, क्योंकि इन पर आरोप लगा था कि इन्होंने अपनी आयुर्वेद की परीक्षा जो दी थी वो किसी और को बिठाकर किया था, उसको लेकर यूनिवर्सिटी ने तल्ख तेवर भी अपनाए थे, मगर जाहिर सी बात है मंत्री का बेटा है, भाजपा का नेता है, तो उन्हें खुली छूट दे दी गई थी। देखिए, एक तरफ जब हम उस लड़की को देखते हैं बारहवीं क्लास में 88% लाने वाली लड़की, दूसरी तरफ ये सज्जन है मुन्ना भाई एमबीबीएस। व्यवस्था इतनी ज्यादा नाइंसाफी है उर्मिलेश जी इसमें, वो लड़की बेचारी नौकरी करने के लिए मजबूर हो जाती है और पहली सैलरी तक नहीं मिलती है और उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है।
एग्जैक्टली, और बहुत ही
और ये आदमी बदस्तूर बना है और शायद बना भी रहेगा आगे।
और देखिए उस लड़की का साहस बहुत ही इंटीरियर इलाके की रहने वाली थी। मैंने फुटेज देखा टेलीविज़न पे, मैं स्वयं चकित रह गया कि कितने किलोमीटर पैदल चल करके लोग बस अड्डे तक पहुंचते हैं और तब फिर शहर जाते हैं और फिर वो पहुंचते हैं मुख्य शहर में।
हम्म।
तो हमारा ये कहना है कि एक लड़की जो स्ट्रगल कर रही थी, जो अपने को, अपने परिवार को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही थी, कैसे उसको बिल्कुल रौंद डाला गया, उसको बिल्कुल एक तरह से आ, मरने के लिए बाध्य कर दिया गया और हत्या कर दी गई उसकी।
हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म।
तो ये जो प्रश्न आप उठा रहे हैं, मुझे लगता है इसमें दो तीन प्रश्नों का जवाब सरकार को देना चाहिए।
हम्म।
पहली बात, ऐसे मामलों में तत्काल टॉप लेवल इंक्वायरी कमेटी बनाई जाती है, कोई इंक्वायरी नहीं इसकी।
हम्म।
सीबीआई, आप एनआईए भेज देते हो, कहते हो कि घटना घटी सामान्य क्राइम की, आप एनआईए भेज, अरे भाई इसमें सीबीआई तो करो कम से कम।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा,
दूसरी बात कि इसमें ये जो जो रिजॉर्ट है उसको बुलडोज जो किया गया, उस लड़की के पहले कमरे को किया गया, इसके बाद सीसीटी सीसीटीवी को डैमेज किया गया।
हम्म। ठीक है। हम्म। ठीक है।
इन सभी कारणों पर मैं समझता हूं कि एक सरकार को अपनी बात कहनी चाहिए।
चलिए चलिए, हाँ।
तीसरी बात कि दिल्ली में मुख्यमंत्री, स्पीकर स्पीकर जिनके जिनके आदेश के बाद हरकत में आया प्रशासन, इन सभी लोगों को बुलाया गया, तो आखिर सरकार को बताना चाहिए कि उस मीटिंग में फैसला क्या हुआ, क्यों उनको फिर बैरंग वापस भेज दिया गया, क्या इसलिए भेज दिया गया कि हशप हो गया सब कुछ,
हम्म। हम्म। ठीक है। ठीक है। हम्म। नहीं, क्योंकि भारतीय Bharatiya
क्योंकि डील हो गया।
सब कुछ खत्म हो गया?
जनता पार्टी की कोई जवाबदेही नहीं है, यह बात तय हो जाती है, क्योंकि मीडिया भी उस उग्र अंदाज में उनसे सवाल नहीं पूछता। सबसे बड़ी त्रासदी ये है। चलिए अब दूसरा मुद्दा आपके सामने आ रहा है दोस्तों, वो दूसरा मुद्दा क्या है?
कल आपने राष्ट्रीय खेल का उद्घाटन देखा, प्रधानमंत्री Narendra Modi के भाषण को सुना होगा। उस भाषण में वो ये कह रहे थे कि एक गुजराती होने के नाते अगर मुझसे कोई भूल चूक हो गई हो तो मैं आपसे माफी मांगना चाहता हूं। आजाद देश के इतिहास में ऐसे मौके मेरे ख्याल से मुझे तो याद नहीं पड़ते कि एक प्रधानमंत्री एक राष्ट्रीय तौर पर महत्वपूर्ण जो मौका है उसका इस्तेमाल इस तरह से खुलेआम राजनीति के लिए करे। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत उर्मिलेश जी से।
देखिए, मुझे लगता है विसार कि गुजरात इलेक्शन को लेकर Bharatiya Janata Party अपने को काफ़ी असुरक्षित महसूस कर रही है और इसीलिए इस तरह के फंक्शंस जो कि नेशनल फंक्शंस हैं, जिनका राजनीति से कोई रिश्ता नहीं है, जिनका इलेक्शन से तो दूर दूर का नहीं है, उनको इलेक्टोरल गेन में और उस तरह के इस्तेमाल में किया जा रहा है इस्तेमाल। मतलब मैं समझता हूँ बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है ये।
भाषा, आप बताएं क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, एक बात साफ है कि यह प्रधानमंत्री का न्यू नॉर्मल है। हर चुनाव और खास तौर से गुजरात चुनाव के समय वह जिस तरह से गुजराती होते हैं, सी प्लेन उड़ाते हैं, और इस बार तो उन्होंने नेशनल गेम को ही हाईजैक किया और उसमें भी अपने ही नाम के स्टेडियम पर जाकर यह सारा का सारा ड्रामा किया। परिवारवाद याद आया, जय शाह नहीं याद आए और तमाम वही लोग नहीं आए। मामला बहुत साफ है, वे गुजरात में डरे हुए हैं। अभिसार, क्या है आपका पंच?
मैं जानता हूं कि इस वक्त चुनाव आचार संहिता नहीं है, मगर आपको याद होगा कि National Commission for Child Rights Protection के अध्यक्ष हैं प्रियांक कनूंगो। उन्होंने चुनाव आयोग को शिकायत कर दी थी कि राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो यात्रा में बच्चों का इस्तेमाल कर रहे हैं। यहां पर क्या हो रहा है? यहां पर खुलेआम गुजराती अस्मिता की बात की जा रही है। प्रधानमंत्री भूल गए कि अब वो चीफ मिनिस्टर नहीं है, प्राइम मिनिस्टर हैं। वाकई ये तमाम मुद्दे जिस पर गौर करने की जरूरत है। शुरुआत में करना चाहता हूं, आप जानते हैं उर्मिलेश, सबसे हास्यास्पद बात यह लगी जब वो बात कर रहे थे नेशनल गेम्स पर कि हमने परिवारवाद खत्म कर दिया है। अरे तो जय शाह कौन है, रोहन जेटली कौन है, सिद्धार्थ वर्मा कौन है जो कि प्रवेश साहिब सिंह का छोटा भाई है, हम्म महाआर्यमन सिंधिया कौन है जो कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का बेटा है, अर्जुन मुंडा भी शायद तीरंदाजी के संघ के अध्यक्ष हैं, बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष हेमंत बिस्व शर्मा है, लंबी चौड़ी अनुराग ठाकुर, मतलब वो है ना कि शर्म तक नहीं आती।
अनुराग ठाकुर,
इस सरकार की और खासकर मोदी जी और शाह जी की यही विशेषता है कि वो ऐसी बातें कहेंगे कि ये कांग्रेस रिजिम में होता था, हमने सब खत्म कर दिया। जैसे आपने ये कहा खेल में, वो कहते हैं राजनीति का परिवारवाद।
हमने खत्म कर दिया जी। कांग्रेस रिजिम में यही सब होता था।
हम्म।
मैं कांग्रेसियों को कोई दूध का धुला नहीं कहता, अभिसार साहब बात है, लेकिन मेरा यह कहना है कि जो कांग्रेसियों की रिजिम में होता था उससे ज्यादा नंगे ढंग से आठ साल में तो आपके यहां हो रहा है।
हम्म हम्म। कांग्रेस के रिजीम में जो होता था, आप और हम सवाल करते थे और उसके खतरे नहीं होते थे।
<clears throat> राजनीति करते थे एग्जैक्टली आठ साल में आप राजनीति का इनका परिवारवाद देख लीजिए, खेल का तो आपने बता ही दिया, आपने खेल के सारे नामों को गिना दिया, जय जय शाह से लेकर के और न जाने कितने कितने और भी होंगे बहुत सारे जिनको हम लोग नहीं जानते।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हाँ हाँ।
लेकिन आप बताइए परिवारवाद इन्होंने खत्म किया है।
हम्म।
आप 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 उत्तराखंड में चले जाइए, उत्तराखंड से लेकर के और आप नीचे चले जाइए कर्नाटक तक, परिवारवाद का नंगा नाच है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
परिवारवाद में आप कह रहे हैं, आप आप देखिए अभी पिछले दिनों हमने देखा कि दिल्ली में ही इस बात पर लड़ाई हो गई कि वर्मा जी का बेटा चीफ बनेगा यहाँ का या कोई दूसरा बनेगा, इसी को लेकर तब जाकर किसी तीसरे
ठीक है। हम्म। हम्म। चलिए।
देखिए
चलिए,
को बना दिया गया।
डेफिनेशन बदले
इस नहीं नहीं इसका अब अच्छा इस इसका एक राजनीतिक पहलू भी है और इसका ज़िक्र भाषा ने भी अपने पंच में किया कि क्या Bharatiya Janata Party गुजरात को लेकर डरी हुई है। मैं इसको एक और चीज जोड़ना चाहता हूं। राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, कम से कम दक्षिण में उन्हें शानदार प्रतिक्रिया मिल रही है। आज वो कर्नाटक में है, शुरुआत कर्नाटक में भी अच्छी है।
जी,
मैंने जब देखा प्रधानमंत्री को सूरत में रोड शो करते हुए और फिर नेशनल गेम्स में उन्हीं के स्टेडियम में प्रवेश करते हुए, तो मुझे उन दोनों में कुछ फर्क नहीं दिखा।
अपने ही नाम के स्टेडियम में।
मैं ये कहना चाहता हूं, और फिर जिस तरह से अरविंद केजरीवाल के सोशल मीडिया हेड को, जो कि गुजरात से जुड़े हुए हैं, विजय नायर को गिरफ्तार करना, ये सब तो एक ही कड़ी का हिस्सा है ना भाषा।
जी। और देखिए जमीन पर भी हम सब जान रहे हैं कि जिस तरह से तस्वीर सामने आ रही है, जिस तरह से आम आदमी पार्टी का ग्राफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, उससे जो परेशानी है, अब वो परेशानी कई लोगों का कहना है कि नूरा कुश्ती है, लेकिन एक बात तो साफ है कि वह वोट खाएगी।
हम्म। हम्म।
उसने एक आधार बनाया है और वह चाहे BJP की बी पार्टी आप कहिए या सी पार्टी कहिए, चैलेंज तो है।
हम्म। हम्म।
और क्योंकि वो तमाम वही हथकंडे इस्तेमाल करते हैं जिसका बड़े पैमाने पे सी प्लेन में मोदी जी करते हैं।
हम्म।
आप जो कह रहे हैं अभिसार, उसका एक बहुत बड़ा आधार ये है कि जिस तरह से भारत जोड़ो यात्रा को एक ना चाहते हुए भी फुटेज मिली है, उसने बहुत परेशानी पैदा की है मोदी जी के लिए।
हम्म।
इसलिए आप देखिए कि सारा का सारा जो रोड शो है, चाहे सूरत का हो चाहे कोस्टल बेल्ट को, मतलब कच्छ की कोस्टल बेल्ट पे मोदी जी का यह कहना कि इतनी खूबसूरत है लेकिन विकास नहीं हो पाया, वो यही भूल गए कि उन्हीं की सरकार है।
हम्म। <laughs> छब्बीस साल, छब तीन दशक हो रहे हैं।
अरे भाई आप ही की सरकार है, तीन दशक वहां और आठ साल यहाँ।
हाँ।
तो ये दिखा रहा है कि आप सरकार बनाने के लिए परसेप्शन ना टूटे, इसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं।
हम्म।
पिछली बार देश ने, दुनिया ने सी प्लेन देखा, इस बार हमें देखना बाकी है कि गुजरात में हम क्या-क्या देखेंगे।
ठीक है। हम्म।
अभिसार, गुजरात में जब माननीय मुख्यमंत्री Narendra Modi थे, मैं उस वक्त भी गुजरात कई बार गया और डांग जिला गुजरात का ही है।
हम्म। हम्म।
उस डांग जिले में हालत ये थी कि रात को एक होटल नहीं था जहां मैं रह सकूं। मुझे वहां से 70 किलोमीटर दूर जाना पड़ा कहीं और होटल पाने के लिए, और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर डांग है और योजना आयोग उस समय हुआ करता था, नीति आयोग नहीं था। योजना आयोग ने भारत के 60 सबसे पिछड़े जिलों की एक लिस्ट बनाई थी, most backward 60 districts of India.
हम्म। हम्म।
उसमें 6 जिले अपने गुजरात के थे, जहां के मुख्यमंत्री उस समय Narendra Modi थे।
हम्म। हम्म।
अब आप सोचिए कि उनमें से कई जिले ऐसे हैं जो आज भी सब नीति आयोग के सबसे पिछड़े जिलों में शामिल हैं, उसमें ये जिला भी है।
मगर मैं आपसे कुछ और पूछना चाहता हूं। आप ये तमाम चीजें कह रहे हो, आप जानते हो चुनाव जब आएगा, आम आदमी पार्टी का फैक्टर है ही, शहरों में वो कांग्रेस को नुकसान पहुंचा रही है। सूरत के स्थानीय चुनावों में आम आदमी पार्टी नंबर दो पे थी, तो कांग्रेस को नुकसान तो यहां सीधा दिख रहा है। ऊपर से पार्टी भी भीतरघात का सामना कर रही है, बिखरी हुई है पार्टी। चुनाव आएगा और अंत में फिर कोई मणिशंकर अय्यर का बयान आएगा या किसी और का आ जाएगा बयान, और उसको फिर भ्रमित करके देश की जनता, गुजरात की जनता तक पेश किया जाएगा। तो ये आप ये जो बात कर रहे हैं इसका फायदा क्या है? अंततः गुजरात की जनता तो इन्हीं भ्रमित करने वाले मुद्दों पर वोट करने वाली है।
नहीं, वो आप बिल्कुल सही कह रहे हो। और आ, मतलब मैं समझता हूं कि इंडियन अपोजिशन के पास जो भारत में विपक्षी दल हैं, मुख्य विपक्षी दल, इतने जनविरोधी सरकारी फैसलों के बावजूद इस सरकार का एक वैचारिक स्तर पर, एक आंदोलन के स्तर पर, और यहाँ तक कि मैं कहता हूं कि एक तर्कपूर्ण ढंग से गंभीर सवाल खड़ा करने के स्तर पर भी टोटल फेल्योर है Bharatiya Janata Party, विपक्ष जो है Bharatiya Janata Party के आगे।
हम्म। हम्म।
अब रही सही बात जो आम आदमी पार्टी की है, आम आदमी पार्टी उसी तरह के राजनीतिक ढांचे में काम करती है जिस राजनीतिक ढांचे की सबसे बड़ी सिरमौर Bharatiya Janata Party है।
हम्म।
तो मैं बी टीम नहीं कहता, ये तो अपोजिशन वाले कहते हैं, हमें उससे नहीं ले, उस उस पॉलिमिक्स में मैं नहीं जाऊंगा कि कौन बी पार्टी है कौन सी पार्टी है।
हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन आम आदमी पार्टी का जो पूरा राजनीतिक संस्कार है वो दरअसल उसी तरह का है जैसे Bharatiya Janata Party का है।
हम्म। ठीक है।
लेकिन अगर मेजर जो अपोजिशन पार्टीज हैं गुजरात की, जिसमें कांग्रेस सबसे आगे है, आज भी सबसे बड़ी पार्टी वही है, उसने पिछली दफ़ा बहुत शानदार ढंग से चैलेंज किया था।
हम्म हम्म।
उस उस चुनाव में कई लोगों ने कांग्रेस पार्टी की ओर से बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा किया था। एक नाम Ashok Gehlot का भी था जो बड़ी बुरी स्थिति में है, जिन पर हम लोग बात करेंगे।
हम्म।
लेकिन मेरा ये कहना है कि इस वक्त अगर कांग्रेस पार्टी या कोई भी अपोजिशन पार्टी संजीदा होकर इन इश्यूज पर आगे नहीं आती तो निश्चित रूप से BJP को फायदा मिलेगा,
ठीक है। ठीक है।
लेकिन देखिए
एक तरफ
इसमें कोई दो राय नहीं है।
अभिसार मेरा जी।
एक तरफ एक तरफ भाषा प्रचार तंत्र पर पूरा कब्जा मोदी का, प्रधानमंत्री मोदी का, और जो हमने नेशनल गेम्स में देखा, दूसरी तरफ विपक्ष में बिखराव।
जी। जी।
तो ये दोनों चीजें आखिरकार भाजपा की तो मदद कर रही हैं।
और तीसरा जो ईडी और एजेंसीज हैं, वो जिस तरह
हाँ, वो तो हो गई,
तो वो
से काम
वो और हाँ
तो हो गया।
वो जिस तरह से काम कर रही हैं, तो ये तो माने के चलिए कि तीन फैक्टर्स हैं, लेकिन यहाँ पर जो एक अहम फैक्टर है वह यह है कि लोग कैसे पहुंचेंगे, लोग कैसे रिएक्ट करेंगे, क्योंकि नाराजगी बड़ी है, नाराजगी, और जिसको प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह भाप चुके हैं, और उसी डैमेज कंट्रोल के तहत आप देखिए गुजराती गौरव को, आप पूरी भाषण आप सुनिए कि गुजराती गौरव, मैं गुजराती, तुम गुजराती, प्रधानमंत्री गुजराती, गृहमंत्री गुजराती, दो जो देश के सबसे पावरफुल बिजनेसमैन हैं वो गुजराती।
हाँ, ठीक है, हम्म, हम्म, ठीक है,
तो ये जो सेंटिमेंट पैदा किया जा रहा है, इससे लगता है कि काम करने की जरूरत पड़ रही है। सब कुछ होने के बावजूद मीडिया उनके पास है, कॉरपोरेट उनके पास है, लेकिन जनता कितनी उनके पास है और कितनी विपक्ष के साथ है, यह भी देखना जरूरी है।
हम्म, चलिए चलिए, और अब हम रुख करेंगे इंडिया की बात का तीसरा मुद्दा, कांग्रेस के राष्ट्रपति चुनाव। मैदान में इस वक्त मल्लिकार्जुन खड़गे और Shashi Tharoor हैं, दिग्विजय सिंह विड्रॉ कर चुके हैं, Ashok Gehlot दावेदारी पेश कर रहे थे, मगर वो जो पूरा प्रकरण हुआ है उसने राजस्थान में एक किस्म की अस्थिरता पैदा कर दी है। बड़ा प्रश्न ये कि क्या गांधी परिवार वास्तविक जमीनी हकीकत से कोसों दूर है जब वो सचिन पायलट का समर्थन करती है? क्या है इस खबर का पंच? शुरुआत करते हैं उर्मिलेश जी से।
आपके सवाल में ही जवाब है कि वाकई नेहरू गांधी परिवार इस जो ज़मीनी असलियत है राजनीति की उससे वाकिफ नहीं है। कहीं ना कहीं एक डिस्कनेक्ट है और कांग्रेस आला कमान जिसे आप कहते हैं, मैं समझता हूं कि ये अपना बंटाधार, अपनी पार्टी का बंटाधार स्वयं कर रहे हैं।
क्या है इस खबर का पंच, बताएंगी भाषा।
देखिए, मेरा मानना है कि जिस तरह से राहुल गांधी चला रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा, उतनी ही जरूरत है कांग्रेस जोड़ो यात्रा चलाने की और समझने की पल्स कि आखिर जमीन पर जो लोग मुख्यमंत्री और तमाम मलाईदार पदों पे लंबे समय तक रह चुके हैं, आखिर थोड़ा भी गड़बड़ाने पर इक्वेशन विद्रोह में क्यों उतर जाते हैं और कंट्रोल हाई कमान का नहीं रह जाता। यह इस समय बहुत संकट की स्थिति में कांग्रेस है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कांग्रेस में आलाकमान को समझना पड़ेगा कि अस्सी का दशक नहीं है कि आप चुटकी बजाएं और सब लोग लाइन में लग जाएं। जो लोग ये कहते हैं कि भाई प्रधानमंत्री Narendra Modi के फरमान के सामने भी तो सब कुछ चलता है, उनके फरमान के सामने कुछ नहीं चलता है, तो ये ना भूलें प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर बीजेपी को वोट मिलता है। क्या यही दावा गांधी परिवार के नाम पर किया जा सकता है? तो इस खबर की शुरुआत करते हैं। उर्मिलेश जी, आ, खबरें कुछ इस तरह की हैं कि प्रियंका गांधी ने भरोसा दिलाया था सचिन पायलट को कि मैं आपको मुख्यमंत्री बनाऊंगी। पहली बात तो यह है कि भाई आप आप एक व्यक्ति को कैसे वादा कर सकते हैं? वादा तो आप जनता को करना चाहिए ना, उसे तोड़ दें कोई एक अलग बात है। मगर मैं कुछ और कह रहा हूं, गांधी परिवार क्या हकीकत नहीं देख रही है कि 107 में से बानवे विधायक सचिन पायलट के खिलाफ हैं, और वो ये कैसे भूल सकते हैं कि ये वही सचिन पायलट हैं जो 22 विधायकों के साथ आज से दो साल पहले गुरुग्राम के रिजॉर्ट रिजॉर्ट में पहुंच गए थे और भाजपा की गोद में जाके बैठने को तैयार थे। विचारधारा के स्तर पर कमजोरी दिखाई देती है यहां पे सचिन पायलट की। क्या गांधी परिवार को ये चीजें नहीं दिखाई दे रही हैं?
बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही है और मुझे लगता है न देखने दिया जा रहा है, क्योंकि परिवार अपने से ट्रैवल बहुत कम करता है, बहुत जनता के बीच में बहुत कम जाता है। राहुल गांधी इस परिवार से बहुत वर्षों के बाद पहले नेता हैं जो पदयात्रा पर निकले हैं और मुझे लगता है कि उनको इसका बहुत बड़ा फायदा मिलेगा, निश्चित रूप से मिलेगा, क्योंकि जब भी इस देश में लोग जनता के बीच में जाते हैं उसका जरूर उसको अनुभव के स्तर पर, समझ के स्तर पर, अपनी वैचारिक समझ बढ़ाने में बहुत मदद मिलती है।
हम्म,
तो लेकिन जब वो आएंगे एक नया आदमी बनकर, एक नए राजनेता के रूप में, तब तक ये जो दो लोग यहाँ पर बैठे हैं, प्रियंका जी और सोनिया जी, और इनके जो सलाहकार हैं, इन सलाहकारों की दिमाग और मिजाज से ही ये लोग अगर चलते हैं, अगर चलते हैं तो मैं नहीं जानता, मेरे पास कोई ठोस इंफॉर्मेशन नहीं है।
हम्म, हम्म, नहीं नहीं, बहुत इंस्पिरेशन है उनका,
हम्म, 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 हम्म।
हाँ, तो तो जी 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 तो अगर ये सलाहकारों के बल पर ही सारा डिसीजन लेते हैं तो यकीनन जब तक राहुल गांधी लौट कर आएंगे तब तक बंटाधार कुछ ज्यादा हो चुका होगा, क्योंकि इसके पहले पंजाब, अब आप बताइए पंजाब में कौन सज्जन थे?
उनका बहुत प्रभाव है, मैं आपको बता दूं। हम्म, हम्म, हम्म,
यही अजय माकन थे। ये अजय माकन सज्जन वो हैं जो सदर बाजार में अपना चुनाव नहीं जीत पाते।
हम्म,
सदर बाजार में जो कांग्रेस की ट्रेडिशनल सीट रही है, श्रीमान अजय माकन उस दिन भी मौजूद थे जब राहुल गांधी ने मनमोहन सिंह सरकार का अध्यादेश फाड़ दिया था प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में।
हम्म, हम्म, हम्म,
अजय माकन उनके बगल में बैठे थे। तो ये अजय माकन गए क्यों? क्योंकि राज्यसभा में इनको राजस्थान से जगह नहीं मिली, या हरियाणा से लड़ गए, वो भी चुनाव हार गए। अभी हाल की बात है, शायद उनकी नाराजगी थी, वो ऑब्जर्वर वहां बन गए।
हम्म, ठीक है,
और ऑब्जर्वर बनने के बाद आनंद फानन, अच्छा आप ये बताइए, 21 तारीख को मिलते हैं श्रीमान Ashok Gehlot सोनिया जी से, अपने नेता से, 22 तारीख को कोचीन में जाकर राहुल गांधी से मिलते हैं, 23 तारीख को जयपुर लौटते हैं, 24 तारीख को ऐसा क्या हो गया, क्या हो गया कि आनंद फानन में विधायक दल की बैठक बुलाने का उनको हुक्म दिया जाता है, और वो भी इस स्पेसिफिक टिप के साथ कि नया नेता चुना जाएगा।
हम्म, हम्म, ठीक है, ठीक है,
और न, एक सेकंड, और नया नेता कौन चुना जाएगा?
ठीक है,
श्रीमान सचिन पायलट।
हम्म
अब सचिन पायलट के लिए अगर सिर्फ पंद्रह विधायक समर्थन दे रहे हैं, केवल पंद्रह या अठारह मान लीजिए, तो आप क्या सभी विधायकों को नजरअंदाज कर देंगे?
हम्म हम्म ना
देखिए, मेरा मेरा
Is it
हाँ हाँ बोलिए नहीं ठीक है
मानना नहीं
not anti constitutional?
ठीक है बोल चुके हैं आप बोल चुके हाँ बोलिए।
मेरा मेरा मानना है अभिसार कि इसमें एक दूसरा एंगल है जिस पर आ, मुझे लगता है कि चर्चा होनी जरूरी है।
हम्म
दूसरा एंगल गहलोत का है।
हम्म
अंततः गहलोत ने यह दिखाया कि मुख्यमंत्री पद कांग्रेस अध्यक्ष के पद से ज्यादा बड़ा है।
हम्म
और दूसरी जो बहुत अहम बात, वह लगातार बिल्कुल क्लोज सर्कल में है, उनका सीधा सीधी बात राहुल गांधी से होती है, सोनिया गांधी से होती है, तमाम लोगों से होती है। अगर उनको ये रिजर्वेशन था, वो अगर देखिए हम आप यहाँ बैठ के जानते हैं कि वहां की राजनीति क्या चल रही है, गहलोत को भी पता है ये राजनीति चल रही है, उनको मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा अध्यक्ष के लिए उतरने का, ये सब लोग मीडिया में भी सबको पता था।
हम्म हम्म
सवाल यह है कि अगर आपकी इसमें असहमति थी तो यह आपको लोगों को बताना, अपने लीडर्स को बताना जिन पर आपका इतना भरोसा है, क्योंकि Ashok Gehlot कोई मामूली चीज नहीं है, वो पूरा लगातार राहुल गांधी के साथ रह रहे हैं।
हम्म हम्म
नहीं नहीं
हम्म
तो ये एक जो मेस, ये मुझे लगता है ये जो मेस है, ये रायता फैलना कि इतने लोग जाके स्पीकर, ये
आ, नहीं
नहीं
एक सीजन्ड लीडर की निशानी नहीं है जिसमें Ashok Gehlot ने बहुत बड़ी चूक की।
नहीं नहीं
उनके कहे बिना, उनके
नहीं चूक कैसे की?
नहीं नहीं
कहे बिना
मुझे लगता है
नहीं नहीं मैं
नहीं,
मुझे लगता है
अभी अभी सर
उनके कहे बिना, उनके कहे बिना
Ashok Gehlot Ashok Gehlot अध्यक्ष नहीं बनना चाहते थे।
तो बोल देते हैं, तो बोल देते हैं।
Ashok Gehlot नहीं
मैं कह रही हूँ ये सारा ड्रामा नहीं
नहीं नहीं
हाँ
होता,
आप थोड़ा इंटरवीन
आप
आप सीधे बोल
करने,
हाँ बोलिए बिल्कुल कीजिए
देते हैं।
हाँ let me intervene. सी, मुझे लगता है कि इंफॉर्मेशन नहीं है, सच ये है कि भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए अगर किसी पद पर कोई व्यक्ति बैठा है पहले से और वो उम्मीदवार बनता है तो वो ज़रूरी नहीं है कि पहले जहां वो बैठा है वहां से तत्काल इस्तीफा दे।
हम्म
वन मैन वन पोस्ट का मतलब ये नहीं होता है जो राहुल गांधी ने कहा, जिस पर ये कन्विंस्ड थे Ashok Gehlot. आ, हमारी जो जानकारी है वो ये था कि ये तय हुआ था कि नॉमिनेशन के बाद जब चुनाव हो जाएगा, जब अध्यक्ष बन जाएंगे, तब पद छोड़ देंगे।
हम्म
यही तरीका होता है। तरीका ये नहीं होता है कि हम एक ऐसे पद पर चुनाव पहले लड़ें जिसमें जीत हार निश्चित नहीं है, निश्चित नहीं है, और उस पद को भी छोड़ दें जिस पद पर हम पहले से बैठे हैं।
हम्म।
ऐसा कहीं नहीं होता है। ए, एक सेकंड, एक
नहीं मैं मैं
नहीं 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 नहीं
सेकंड, एक सेकंड, हाँ हाँ
नहीं ठीक है ठीक है इतना मैं मैं जानना चाहता हूं कि क्या ऐसा इस रायते को फैलाने के चलते
हम्म हम्म हम्म
हाँ,
आपने राजस्थान में अपना नुकसान कर दिया?
मैं मैं कह रही हूँ कि ये ये
क्योंकि हम ये देख रहे हैं हम ये देख रहे हैं कि Bharatiya Janata Party बुरी तरह से बिखरी है राजस्थान में।
यस,
आपके पास एक मौका था कि आप एक यूनाइटेड चेहरा पेश करके चुनौती देते, मगर आपने शायद अपने राजस्थान में जो है और ज्यादा ये हम्म
और ज्यादा रायता फैलाया। और मुझे लगता है कि एज अ लीडर आप सीएम हैं, आपका सीधा हॉटलाइन पे कनेक्ट है, आप दोनों लोग जाते हैं, सचिन पायलट भी वहां जाते हैं, Ashok Gehlot भी जाते हैं, सब कुछ होने के बावजूद ऐसा संभव नहीं है कि लीडर की अनुमति के बिना ये सारे लोग जाएं और मीडिया में इस तरह से, मतलब आप BJP को पूरा हथियार दे रहे हैं, सब कुछ सौंप रहे हैं, आप अपनी सरकार तक गंवाने को तैयार हैं, ये एक पॉलिटिकल डिसीजन आला कमान से लेकर, क्योंकि ऐसा नहीं है कि Ashok Gehlot बाहर
ठीक है ठीक है हम्म
इसके लिए आला कमान दोषी है,
के व्यक्ति हैं,
हाँ।
इसके लिए आला कमान जिम्मेदार है।
नहीं दोनों हैं, दोनों हैं, नहीं
हम्म।
भाई आज सचिन पायलट को आप क्यों मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं?
नहीं तो आप वही वही आला कम नहीं नहीं वही आला कमान, वही आला
एक सेकंड, एक सेकंड,
बोलते रहिए।
कमान Ashok Gehlot को बनाना चाहता है ना अध्यक्ष, वही आला कमान बना रहा है।
नहीं नहीं मेरी बात सुनो। आला कमान, आला कमान सचिन पायलट को बिना विधायकों के समर्थन के कैसे बना सकता है मुख्यमंत्री?
हम्म हम्म हम्म
आप हमको बता दीजिए। Ashok Gehlot को जब बनाया था तो Ashok Gehlot के साथ एब्सोल्यूट मेजॉरिटी थी, एवरीबडी नो, एवरीबडी नो।
हम्म हम्म।
आपके पास आठ या अठारह इतने विधायक हैं।
और और हम ये नहीं भूलना चाहिए सचिन पायलट के साथ पहली बात दो साल पहले जो बगावत की स्थिति पैदा हुई, सचिन पायलट के साथ उनके जो 22 विधायक थे उससे घट के 15 हो गए, नंबर एक।
BJP,
नंबर दो, आप पिछले डेढ़ सालों से क्या कर रहे थे? आपको कायदे से उन बानवे विधायक में अपनी पैठ बटानी थी, आपने वो तक नहीं किया।
यस,
इसके अलावा हम ये ना भूलें, Ashok Gehlot की पहुंच तो BJP तक में है, वसुंधरा राजे सिंधिया उनकी बहुत अच्छी दोस्त हैं, यानी कि वो एक बहुत दिग्गज राजनेता है कंपेयर टू
नहीं मैं कह
सचिन पायलट।
सचिन पायलट।
रही हूँ ये चीज उनको ब्रीफ करनी, जब वो जा रहे हैं राहुल गांधी से मिलने के लिए, तो ये चीज ब्रीफ करनी, ये रायता ना फैले
मगर ठीक है, चलिए ठीक है,
भाई ये कैसे आप जानती हैं कि उन्होंने ब्रीफ नहीं किया?
राजस्थान में, ये जिम्मेदारी।
चलिए ठीक है, ठीक है, अब
उन्होंने सब ब्रीफ किया है।
नहीं
मेरे पास इतना ही वक्त है।
Everybody know in Rajasthan politics,
जी जी
भाषा Urmilesh,
everybody know.
चलिए चल, नहीं नहीं सारे लोग जानते हैं और सारे लोग ये भी जानते हैं कि दोनों के बीच की इक्वेशन क्या है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, भाषा और Urmilesh, मेरे पास वक्त इतना ही है, इंडिया की बात में बस इतना ही। मेरी आप सबसे अपील कि इस कार्यक्रम के बारे में आप क्या महसूस करते हैं, हमें जरूर अपनी राय दें। अभिसार शर्मा, भाषा और उर्मिलेश को अनुमति दीजिए। नमस्कार।